किसान भाइयों, हम अपने gehu me kalle बढ़ाने के लिए क्या-क्या उपाय नहीं करते हैं, हम यूरिया के साथ बहुत सारी चीज़ें मिलाते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको सिंपल और आसान तरीका बताने वाला हूं कि आप अपने अगर gehu me kalle बढ़ाना चाहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, जो कि हर किसान कर सकता है, वही उपाय आपको मैं बताऊंगा। आप अपने गेहूं में पहला पानी दे चुके होंगे या फिर दूसरा पानी दे चुके होंगे और खादों का उसमें छिड़काव कर रहे होंगे। तो सबसे मेन चीज़ आपको करना क्या है कि उसके साथ आप माइक्रो न्यूट्रिएंट का छिड़काव ज़रूर करें। ये उसी तरह काम करता है जैसे कि आपके पास सारे खाना हो, खाने का पूरा प्रबंध हो, लेकिन खाने में नमक ना हो तो फिर मज़ा नहीं आएगा। तो वैसे ही काम है माइक्रो न्यूट्रिएंट का, कम मात्रा में ही होता है लेकिन आपको देना मस्ट है, आपको देना ही देना है। और आप अगर थोड़ा सा और एडवांस वर्जन में जाना चाहते हैं तो आप यूरिया तो दे ही रहे हैं या फिर कुछ भी आप खाद दे रहे हैं जो बड़ा डोज में है, तो उसके साथ आप इफ़को सागरिका जो आता है उसको इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर बायोवीटा का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे माइक्रो न्यूट्रिएंट इसमें मिला रहा हूँ और यहाँ पे जो है कि ये इसमें सल्फ़र और मैग्नीज, कॉपर, मैग्नीशियम, आयरन सब कुछ मौजूद है। तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि आप कोई सा भी ब्रांड ले सकते हैं, यहाँ पे कोई स्पेसिफिक ब्रांड की बात नहीं हो रही है। सस्ते में आपको मिल भी जाता है, कई जगह तो यूरिया के साथ ये देते भी हैं थोड़े से कम दाम में। इसको प्रमोट करने के लिए आप अपने यूरिया के साथ इसको डालिए ही डालिए, ये तो कम से कम आपको करना ही करना चाहिए। जड़ों का विकास अगर होगा तभी आपकी फसल पैदावार अच्छी देगी, tillering अच्छी होगी। सारा खेल आपके जड़ों का ही है, चाहे वो कोई सा भी पौधा हो दुनिया में। अगर जड़ का विकास अच्छे तरह से हो गया तो वो सक्षम हो जाएगा कि भाई हमारे प्लांट को चाहिए क्या, कौन से न्यूट्रिएंट चाहिए, तो वो अगर ज़मीन में होगा तो ले लेगा। लेकिन अगर जड़ों का विकास होगा ही नहीं तो भैया आप कुछ भी डाल लो, वो पौधा विकास नहीं कर पाएगा। तो इस चीज़ के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ होता है माइक्रो न्यूट्रिएंट। थोड़ी ही मात्रा में पड़ता है, लेकिन बहुत सारे किसान भाई इस चीज़ को ध्यान ही नहीं देते हैं। सिर्फ सादा यूरिया छिड़काव करके उस पर या फिर फोलियर स्प्रे कर दिया या फिर उसमें कि बिखरवा दिया, सिर्फ इतना करके वो रहने देते हैं। इससे क्या होता है कि हमारा पौधा विकास तो कर जाता है लेकिन जड़ों का विकास सही से नहीं हो पाता है। नाइट्रोजन का मतलब क्या है कि आपका वेजिटेटिव प्रोपगेशन उसको बढ़ाना। सिर्फ वेजिटेशन दिखती है, हरी हरी हमारी फसल दिखती है, चूँकि नाइट्रोजन होता है बहुत पावरफुल, तो हम ये सारी चीज़ें गलतियाँ ना करें। और इसमें एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा, अगर आप पोटास भी इसमें डलवाना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। देखिए डालने के लिए तो दुनिया भर में बहुत सारे चीज़ें हैं, आप आ, सीज़न भर डालते ही रह जाएंगे, लेकिन आ, हमारा लक्ष्य ये रहता है कि कम से कम में अच्छी से अच्छी फसल लेने का। ये मेरी गेहूँ है किसान भाइयों, यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे छिड़काव करवा रहा हूँ यूरिया और माइक्रो न्यूट्रिएंट का। इसके बाद इफको सागरिका भी इसमें डलेगी और एन पी के कंसटिया भी इसमें डलेगी। मैं मिलता हूँ किसान भाइयों अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें।